हे नमस्कार, मेरा नाम है निखिल। आज की वीडियो में कंपेयर करने वाले हैं dimensity 800u को SNAPDRAGON 720G से एंड देखेंगे कौन सा ज़्यादा बेटर चिपसेट है। बात करते हैं यहाँ पर दोनों के लॉन्च डेट की, तो यहाँ पर dimensity 800u एक लेटेस्ट चिपसेट है बिकॉज ये यहाँ पर लॉन्च हुआ है 18 अगस्त 2020 में, जबकि यहाँ पर स्नैपड्रैगन लॉन्च हुआ है 20 जैन 2020 में। बात करते हैं यहाँ पर सीपीयू फैब्रिकेशन की, तो यहाँ पर हमें dimensity 800u में मिल जाता है 7 nm TSMC वाला प्रोसेस, जबकि यहाँ पर स्नैपड्रैगन में हमें मिलता है 8 nm का LPP वाला प्रोसेस। तो यहाँ पर हमें बेटर फैब्रिकेशन मिलता है dimensity 800u में, तो यहाँ पर जो Heating होगी वो भी काफ़ी हद तक कंट्रोल होगी एंड यहाँ पर जो पावर एफिशिएंसी होगी वो भी काफ़ी हद तक ज़्यादा होगी dimensity 800u में। बात करते हैं यहाँ पर दोनों के रैम कंपैटिबिलिटी की, तो आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर dimensity 800u में एंड SNAPDRAGON 720G में हमें दोनों में ही LPDDR4S का रैम मिलता है, जो कि ड्यूअल चैनल रैम है। बट यहाँ पर हमें dimensity 800u में बेटर क्लॉक स्पीड मिलती है, जो कि है 2133 मेगाहर्ट्ज की। एंड यहाँ पर ये जो चिपसेट है 12 GB तक का रैम सपोर्ट करता है, जबकि यहाँ पर स्नैपड्रैगन जो है 8 GB तक का रैम ही सपोर्ट करता है। तो यहाँ पर ऑलराउंड हमें बेटर रैम का सपोर्ट मिलता है dimensity 800u में। बात करते हैं यहाँ पर दोनों के स्टोरेज कंपैटिबिलिटी की, तो यहाँ पर dimensity 800u slightly better है बिकॉज यहाँ पर हमें सपोर्ट मिलता है UFS 2.2 का, जबकि यहाँ पर SNAPDRAGON 720G में हमें मिलता है UFS 2.1 का सपोर्ट। AI के मामले में यहाँ पर दोनों को मैं इक्वल मान के चल सकता हूँ। यहाँ पर मुझे लग रहा है कि Snapdragon 720G slightly better perform करेगा इन रियल लाइफ, बट यहाँ पर आपको जो है फर्क देने को नहीं मिलेगा जब आप यूज करोगे दोनों को, बिकॉज यहाँ पर जो फर्क है काफी हद तक मिनिमल है दोनों के बीच में। तो यहाँ पर दोनों को आप इक्वल मान के चल सकते हो। बात करते हैं यहाँ पर दोनों के ISP की, तो यहाँ पर हैंड्स डाउन dimensity 800u थोड़ा सा बेटर निकल के आता है बिकॉज यहाँ पर हमें बेटर सेंसर सपोर्ट मिलते हैं। यहाँ पर हमें 64 मेगापिक्सल का सिंगल सेंसर सपोर्ट मिल जाता है फुल्ली सपोर्टेड, जबकि यहाँ पर SNAPDRAGON 720G में हमें 32 मेगापिक्सल का सिंगल सेंसर मिलता है सपोर्टेड, वो भी फुल्ली सपोर्टेड में बात कर रहा हूँ यहाँ पे। बट यहाँ पर अगर बात करते हैं ड्यूअल Camera की, तो यहाँ पर ड्यूअल Camera में भी dimensity 800u जो है बेटर सेंसर हमें सपोर्ट करके दे देता है। दोनों ही यहाँ पर 4K UHD की वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं 30 FPS पे, तो इस मामले में दोनों ही इक्वल है। बात करते हैं यहाँ पर दोनों के डिस्प्ले की कंपैटिबिलिटी की, तो यहाँ पर दोनों में ही हम फुल HD प्लस तक के डिस्प्ले को लगा सकते हैं, जो कि 120 हर्ट्ज पे ऑपरेट करेगा। कंपेयर करते हैं यहाँ पर दोनों के Modem को, तो यहाँ पर ये सही बात नहीं होगी कंपेयर करना, बिकॉज यहाँ पर हमें dimensity 800u में 5G Modem मिलता है, जबकि यहाँ पर SNAPDRAGON 720G में हमें 4G LTE Modem मिलता है। तो यहाँ पर साधारण सी बात है कि dimensity 800u में हमें बेटर डाउनलोडिंग स्पीड मिलेगी एंड बेटर अपलोडिंग स्पीड मिलेगी। एंड इवन यहाँ पर dimensity 800u जो है अल्ट्रा सेफ टेक के साथ में आता है। इसका मतलब ये है कि अगर आपके फोन को यूज नहीं करते हो एंड अगर उसमें लगा हुआ है डायमेंसिटी के सीरीज के चिपसेट, तो यहाँ पर वो क्या करेगा, वो फोन, वो जो चिपसेट वो क्या करेगा कि जब आप फोन को आइडल रखते हो, मतलब स्टैंड, स्टैंड बाय वो मोड पे रखते हो, तो आपका जो फोन है फोर जी कनेक्टिविटी यूज करेगा, ना कि फाइव जी। तो फाइव जी क्या होता है, ज़्यादा बैटरी यूज करता है फोर जी के मुकाबले। तो बैकग्राउंड में आपके जो व्हाट्सअप होते हैं एंड जो भी आपका मैसेजिंग ऐप होता है जहाँ पर डेटा कॉन्स्टेंटली चाहिए होता है अपडेट करने के लिए बैकग्राउंड में, वहाँ पर 4G का उपयोग होगा तो आपका जो बैटरी है वो काफी हद तक बचेगा। होप सो आपको समझ में आया होगा मैंने क्या बताने की कोशिश की है। अगर आपको डाउट है तो मुझे कमेंट कर दीजिए आपका डाउट, मैं कोशिश करूंगा कि आपका जो डाउट है क्लियर कर दूं। एंड अगर बात करते हैं यहाँ पर दोनों के Antutu and Geekbench score की, तो यहाँ पर dimensity 800U की लिस्टिंग नहीं हुई है अभी तक Antutu and Geekbench में, तो मेरे पास Antutu score and Geekbench score नहीं है। एंड यहाँ पर पर्सनली मैंने भी यूज नहीं किया है इसको, बिकॉज अभी तक कोई भी फोन बन के आया नहीं है dimensity 800U के साथ में। बट यहाँ पर मुझे लगता है कि ये लगभग 2,70,000 से लेकर 3 लाख के आसपास का स्कोर कर लेगा Antutu में। एंड यहाँ पर Geekbench वर्जन 5 में मुझे लगता है कि ये लगभग 580 तक स्कोर कर लेगा सिंगल कोर में। एंड यहाँ पर 1800 से लेकर 2000 के आसपास स्कोर कर लेगा ये मल्टी कोर में। बाकी यहाँ पर SNAPDRAGON 720G का जो स्कोर है आपको यहाँ पर मिल रहा है बिकॉज ये टेस्टेड स्कोर है। बाकी अगर हम देखते हैं तो एक्सपेक्टेड स्कोर थोड़ा सा ज्यादा है dimensity 800U के। बाकी रियल लाइफ में क्या होता है वो तो पता चलेगा टेस्टिंग के बाद। एंड अगर बात करते हैं यहाँ पर दोनों के PUBG परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर dimensity 800U को मैंने अभी तक यूज नहीं किया है, तो यहाँ पर मैं कंफर्म होकर नहीं बता पाऊंगा, पर मुझे क्या लगता है, क्या मेरे एक्सपेक्टेशन है वो मैं यहाँ पर बताने वाला हूँ। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर हमें मीडियाटेक हेलियो G90T में स्मूथ प्लस एक्सट्रीम तक की सेटिंग मिल गई थी, तो यहाँ पर भी हमें स्मूथ प्लस एक्सट्रीम तक की सेटिंग मिल जाएगी as per the performance and as per the specifications. यहाँ पर हमें स्मूथ प्लस एक्सट्रीम में 44 से लेके 55 का एफपीएस रेट मिल सकता है। एंड यहाँ पर हमें HDR प्लस अल्ट्रा तक की सेटिंग भी मिल जाएगी, जहाँ पर हमें 35 से लेके 37 के बीच में एफपीएस रेट मिल सकता है। एंड अगर बात करते हैं यहाँ पर SNAPDRAGON 720G के PUBG परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर जो PUBG परफॉर्मेंस है वो टेस्टेड है। यहाँ पर हमें स्मूथ प्लस अल्ट्रा तक की सेटिंग में 37 से लेके 40 एफपीएस मिल जाते हैं। एंड यहाँ पर हमें स्मूथ प्लस एक्सट्रीम तक की सेटिंग में 52 से लेके 57 के बीच में एफपीएस रेट मिल जाता है। तो यहाँ पर अगर हम कंपेयर करते हैं दोनों को साइड बाय साइड, तो यहाँ पर dimensity 800U का जो एक्सपेक्टेड, जो मेरा एक्सपेक्टेड परफॉर्मेंस है PUBG में, वो अगर हम कंपेयर करते हैं यहाँ पर SNAPDRAGON 720G के परफॉर्मेंस से, तो आप देख सकते हो लगभग इक्वल परफॉर्मेंस मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ, बिकॉज यहाँ पर दोनों का जो परफॉर्मेंस है काफी हद तक इक्वल ही आप मान के चल सकते हो। ऑल्दो यहाँ पर बेटर ऑप्टिमाइज रहता है डायमेंसिटी एंड मीडियाटेक के चिपसेट PUBG के लिए, बट यहाँ पर अगर हम GFS यूज करते हैं SNAPDRAGON 720G में, तो हमें लगभग इक्वल परफॉर्मेंस मिल जाएगी दोनों के चिपसेट से गेमिंग के मामले में। बात करते हैं यहाँ पर दोनों के सीपीयू परफॉर्मेंस की, तो यहाँ पर सीपीयू में हमें दोनों में ही सेम कॉन्फ़िगरेशन मिलता है। दोनों में ही हमें दो कोर्स मिलते हैं कॉर्टेक्स के A76 वाले, एंड यहाँ पर हमें दोनों में ही छह कोर्स मिलते हैं कॉर्टेक्स के 55 वाले। Clocked at 2.0 gigahertz on Dimensity and clocked at 1.8 gigahertz on Snapdragon. And यहाँ पर जो क्लॉक स्पीड है हायर परफॉर्मेंस वाले कोर्स की वो भी ज़्यादा है dimensity 800U में। यहाँ पर हमें 2.4 गीगाहर्ट्ज की क्लॉक स्पीड मिलती है डायमेंसिटी U में, and on the other hand हमें मिलता है 2.3 गीगाहर्ट्ज की क्लॉक स्पीड। तो यहाँ पर हमें स्लाइटली बेटर सीपीयू परफॉर्मेंस मिल जाएगा dimensity 800U में।
ऑल्दो जो परफॉर्मेंस गैप है वो काफ़ी ज़्यादा नहीं है, बहुत ही स्लाइट मार्जिन से दोनों के बीच में गैप आता है, बट फिर भी यहाँ पर डायमेंसिटी 800U जो है स्लाइटली बेटर परफॉर्म करेगा। कंपेयर करते हैं यहाँ पर दोनों के जीपीयू को, तो जीपीयू यहाँ पर आप मान के चल सकते हो काफ़ी ज़्यादा इक्वल है दोनों में ही। यहाँ पर आप डायमेंसिटी 800U का जो जीपीयू है अभी तक टेस्ट नहीं किया है तो मैं कुछ भी कह नहीं पा रहा हूँ बिना टेस्टिंग किए हुए, बट मेरा जो एक्सपेक्टेशन है यहाँ पर डायमेंसिटी 800U के जीपीयू स्लाइटली ज़्यादा है, बिकॉज मुझे लगता है कि यहाँ पर डायमेंसिटी जो है बेटर परफॉर्म करेगा एज कंपेयर टू स्नैपड्रैगन 720G के जीपीयू से। ऑल्दो जो परफॉर्मेंस गैप होगा दोनों में ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, बट यहाँ पर स्लाइटली बेटर परफॉर्म करेगा डायमेंसिटी 800U का जीपीयू। ये मेरा ओपिनियन है, बाकी रियल लाइफ में क्या होता है बिकॉज फोन में जो Heating होती है वो सबसे बड़ा रोल प्ले करता है। अगर Heating ज्यादा होगी तो स्नैपड्रैगन 855 का जीपीयू भी अच्छे से काम नहीं कर पाएगा। तो Heating पे बहुत ज्यादा मेन एस्पेक्ट होता है यहाँ पर जीपीयू का एंड सीपीयू का। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर जो Heating है काफी हद तक कम हो सकती है, बिकॉज यहाँ पर हमें सेवन एन एम का टी एस एम सी वाला प्रोसेस मिलता है। तो अगर बात करते हैं मेरे फाइनल वर्डिक्ट की, तो मेरा फाइनल वर्डिक्ट यही है कि डायमेंसिटी 800U जो है स्लाइटली बेटर परफॉर्म करता है स्नैपड्रैगन 720G से। एंड अगर आपको दोनों के दोनों ऑप्शन मिल रहे हैं आपके बजट में, तो मुझे नहीं मालूम पड़ता कि डायमेंसिटी 800U आप क्यों नहीं लोगे, बिकॉज अगर आपको Heating के इशू नहीं मिलते हैं तो आपको डेफिनेटली डायमेंसिटी 800U जो है प्रीफर करना चाहिए, बिकॉज यहाँ पर हर एक एस्पेक्ट में डायमेंसिटी 800U जो है स्लाइटली बेटर निकल के आता है। यहाँ पर हमें सीपीयू एंड जीपीयू भी बेटर मिलता है डायमेंसिटी यू में, तो आपको ऑफकोर्स डायमेंसिटी यू जो है प्रीफर करना चाहिए। एंड इवन यहाँ पर हमें सस्ते में मिल जाएगा Dimensity as compare to Snapdragon 720G। बाकी आपके क्या ओपिनियंस है आप मुझे बताइए कमेंट सेक्शन में, मैं आपके कमेंट्स को पढ़ के अपने खुद के ओपिनियंस भी रखना चाहूंगा। And till then this is Nick signing off.
Baby, let me see it. I just wanna eat it. Baby, let me see it. No, I really need it. Oh, baby, let me see it. I just wanna eat it.
Yeah, you got that.